सकते हैं। तो अब ट्रीटमेंट के ऑप्शंस हम देखते हैं। तो सबसे पहले ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए अलग अलग ट्रीटमेंट के ऑप्शंस हमारे पास अवेलेबल है। तो उसमें से पहला ऑप्शन हम देखें तो वो है वजाइनल हाइजीन वॉश, कि जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि we wash करके एक प्रोडक्ट आती है, इंटी वॉश करके एक प्रोडक्ट आता है। तो ये प्रोडक्ट जो आपको सिर्फ वीक में एक ही बार यूज़ करना चाहिए, because vaginal P H भी ऐसे मेंटेन रहे और एक प्रॉपर हाइजीनिक कंडीशन जो वो आप मेंटेन करो। पर ध्यान ये रखना है कि उसको डेली ज़्यादातर आप यूज़ ना करो, एक्सेसिव यूज़ ना करो, सिर्फ वीक में एक ही बार यूज़ करोगे तो भी इनफ रहेगा। सेकंड है आपको प्रॉपर पर्सनल हाइजीन रखनी है। तो जब आप डेली नहाते हैं तो नहाते वक्त पानी के अंदर कोई भी एंटीसेप्टिक फ्लूइड जो आप मिक्स कर सकते हैं, जैसे कि आप डेटॉल है, सेवलॉन है, अपोलो pharmacy का एंटीसेप्टिक लिक्विड आता है, तो वो डाल के आप जो प्रॉपर वो एरिया को वॉश कर सकते हैं, क्लीन कर सकते हैं कि जिससे जो पर्सनल हाइजीन जो आपकी अच्छी रहे। फिर अब बात आती है अलग अलग मेडिकेशंस की, तो जिसके अंदर एलोपैथिक के हमारे पास ऑप्शन है कि जिसके अंदर antibiotic, anti fungal, anti parasitic drug और जिस रीज़न से ये हुआ है उसके अकॉर्डिंग टू ये दवाइयाँ यूज़ की जाती है एलोपैथी के अंदर। फिर हर्बल के ऑप्शंस रहते हैं, होम्योपैथी, यूनानी medicine के भी ऑप्शंस हमारे पास है और ये सभी दवाई अलग अलग फॉर्म में अवेलेबल होती है, जैसे कि टैबलेट भी उसके अवेलेबल होते हैं, जेल, क्रीम, सपोजिटरीज वगैरह अवेलेबल होते हैं। तो अब उसके बारे में जानते हैं डिटेल में। तो सबसे पहला जो प्रोडक्ट है वो है कैंडिडा कैंडिड वी सी एल करके ये प्रोडक्ट है कि जिसको हम वजाइनल सपोजिटरीज के कैटेगरी में इंक्लूड करते हैं। तो ये जो टेक का जो कोर्स होता है यहाँ पे आप देख सकते हैं, तीन सपोजिटरी आती है पैकिंग के अंदर, तो तीन दिन का ये कोर्स रहता है और हर दिन आपको एक सपोजिटरी इंसर्ट करनी होती है नाइट के अंदर और तीन दिन तक जो है उसको यूज़ करना होता है। तो यहाँ पे जो हम जो ऑप्शंस डिस्कस कर रहे हैं उसमें आपको ध्यान ये रखना है कि इनमें से कोई एक, दो या फिर तीन जितने ऑप्शन जो है वो कॉम्बिनेशन में यूज़ किया जा सकते हैं, ये सभी को यूज़ नहीं करना है। सेकंड जो ऑप्शन है वो है कैंडिडा सीएल, कैंडिड सीएल की जो जेल आती है, तो इसमें क्या है कि अगर कोई टैबलेट यूज़ नहीं कर पाता वजाइनल टैबलेट, तो इसके लिए ये सेकंड ऑप्शन रहता है कि आप उसकी जेल वगैरह यूज़ कर सकते हैं और ये दिन में दो या तीन बार जो है वो अप्लाई करना होता है। तीसरा ऑप्शन हम देखिए तो क्लिंडामाइसिन का आ, के कैप्सूल्स वगैरह आते हैं कि जैसे कि आपने उसके सपोजिटरीज के ऑप्शन देखे, फिर उसके जेल के ऑप्शन देखे, उसी तरह से ये तीसरा ऑप्शन है उसी के अंदर आ, उसके कैप्सूल्स का। तो वो कैप्सूल 150 से 300 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में यूज़ किए जा सकते हैं दिन में चार बार, मतलब कि आपको ये 300 मिलीग्राम के जो कैप्सूल है वो दिन में दो या तीन बार जो वो पेशेंट ले सकता है, पर हाई डोज में यूज़ नहीं करना चाहिए because ये एंटीबायोटिक्स होने के कारण आपको साइड इफेक्ट्स कर सकती हैं।
चौथा ऑप्शन है एंटीबायोटिक्स के अंदर ओफ्लॉक्सासिन एंड ऑर्निडाजोल के कॉम्बिनेशन medicine का, कि अगर रीज़न आपको बैक्टीरिया के कारण हो रहा है ये प्रॉब्लम, पैरासाइटिक इन्फेक्शन के कारण ये प्रॉब्लम हुआ है, तो उस वक्त ये कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा रहता है और ये एक टैबलेट दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार पेशेंट यूज़ करता है। और ध्यान ये रखना होता है कि दो टैबलेट्स के बीच में एटलीस्ट छः या आठ घंटे का टाइम इंटरवल रखना यहाँ पे ज़रूरी रहता है। पांचवा ऑप्शन है लीवोफ्लॉक्सासिन का, कि अगर वजाइनल बर्निंग सेंसेशंस भी है, यूरिन पास करते वक्त भी जलन हो रहा है और साथ में ये सभी सिम्टम्स है आपको, तो उस वक्त ये मेडिकेशन लेना काफ़ी ज़रूरी बनता है एंटीबायोटिक्स के अंदर, कि जिससे ये प्रॉब्लम जो आपका सॉल्व हो। और इसके डोज की हम बात करें तो एक टैबलेट जो है वो पेशेंट दिन में एक बार या फिर दो बार यूज़ कर सकता है। नेक्स्ट ऑप्शन है बीटाडिन का, कि जिसका पेसरीज अवेलेबल होती है कि जो वजाइना में इंसर्ट करनी होती है और हर रात को एक सपोजिटरी या फिर ये जो पेसरीज है वो आपको इंसर्ट करनी होती है। और ध्यान ये रखना है कि एक ही बार यूज़ करना है दिन में, कि चाहे आप दिन में रखते हैं वजाइनल कैविटी के अंदर या फिर रात में, उसका हाई डोज में कभी भी यूज़ ना करें। अगर आप उसके पेसरीज यूज़ नहीं कर पाते तो एक्सटर्नल अप्लाई करने के लिए उसका ऑइंटमेंट भी अवेलेबल है, कि जिसको हम पोविडोन आयोडीन ऑइंटमेंट कहते हैं, कि जो फाइव परसेंट के स्ट्रेंथ के अंदर अवेलेबल होता है। नेक्स्ट ऑप्शन हम देखें तो वो है आईवी का, कि अगर कोई पेशेंट टैबलेट्स नहीं ले पाता, जेल वगैरह भी नहीं ले पाता, उसको सूट नहीं होती, तो इंजेक्शन के जो ऑप्शन रहते हैं, जिसके अंदर सेफ्ट्रिएक्सोन का एक ऑप्शन है जिसका डोज रहता है एक से लेकर दो ग्राम जितना आईवी या फिर आईएम जितना रहता है पर डे के हिसाब से। पर जब भी आप उसको आईवी में लगाओ तो डाइल्यूट करना जो है वो ज़रूरी बनता है। आठवां ऑप्शन बनता है ऑगमेंटिन का, कि जिसके अंदर एमोक्सिसिलिन एंड पोटेशियम क्लेवुलेनेट है और ये इंजेक्शन सिर्फ और सिर्फ आईवी से लगाया जाता है, वो भी डाइल्यूशन के साथ, कि प्रॉपर डाइल्यूट करने के बाद ही आप उसको जो है वो आईवी में लगा सकते हैं। और उसका डोज रहता है पॉइंट ट्वेंटी फाइव से एक ग्राम जितना दिन में तीन बार। नेक्स्ट ऑप्शन है वो है उसके टैबलेट्स का, कि ऑगमेंटिन के अंदर जो कंटेंट है उसका एक टैबलेट्स आते हैं, जैसे कि क्लेवम सिक्स ट्वेंटी फाइव करके है, तो एक टैबलेट पेशेंट दिन में दो बार या फिर तीन बार जो है वो ले सकता है। तो यहाँ तक जो हमने ऑप्शंस देखे वो थे एंटीबायोटिक्स के। अब आगे ऑप्शन है वो है एंटी फंगल मेडिकेशंस के, कि जिसके अंदर फ्लूकोनाजोल काफ़ी फेमस है, जिसका ये 150 मिलीग्राम का जो फॉर्मुलेशन है वो किस तरह से लेना होता है वो मैं आपको समझाता हूँ कि ये जो है सिर्फ एक टैबलेट दी जाती है ब्लिस्टर के अंदर, तो ये पर वीक का कोर्स रहता है कि एक वीक में ये एक ही टैबलेट लेनी होती है, उससे ज़्यादा टैबलेट्स लेने से आपको साइड इफेक्ट्स हो सकती हैं। सेकंड है, अगर फ्लूकोनाजोल कोई नहीं ले पाता तो उसके लिए उसका दूसरा ऑप्शन अवेलेबल रहता है इट्राकोनाजोल का। तो इट्राकोनाजोल के यहाँ पे कैप्सूल्स अवेलेबल है कि जो दिन में एक ही बार लेने होते हैं और इसका जो कोर्स रहता है वो ज़्यादा से ज़्यादा सात दिन का होता है, सात दिन से ज़्यादा उसको यूज़ ना करें।
नेक्स्ट है क्लोट्राइमाजोल का कि ये काफ़ी एक फेमस मेडिकेशन है वजाइनल इन्फेक्शंस को ठीक करने के लिए। तो इसका एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन देख सकते हैं हम कैंडिड वी सिक्स करके। तो ये जो है वो वजाइनल टैबलेट्स है कि जिसको रात में रखनी होती है वजाइना के अंदर। और इसके कोर्स की हम बात करें तो प्रॉपर छः दिन का रहता है। इसीलिए आप यहाँ पे उसका पैकिंग में भी देखो तो टोटल आपको छः जो है वो टैबलेट्स दी हुई होती है। अगर ये सूट नहीं होता तो उसका दूसरा ऑप्शन अवेलेबल है कॉम्बिनेशन के अंदर, कि जिसकी सपोजिटरीज आती है क्लिंडामाइसिन के साथ कॉम्बिनेशन में, और ये सात सपोजिटरीज आती है तो ये जो कोर्स बनता है वो सात दिन का रहता है। इसी के साथ एक और कॉम्बिनेशन बनता है कि जिसके अंदर क्लिंडामाइसिन भी है, क्लोट्राइमाजोल भी है और टिनिडाजोल भी है। मतलब कि एंटी फंगल मेडिकेशन भी आ जाती है, एंटी बैक्टीरियल भी आ जाती है और एंटी पैरासाइटिक, ये तीनों medicine का ये कॉम्बिनेशन रहता है कि अगर कोई एग्जैक्ट रीज़न पता नहीं चल रहा है इन्फेक्शन का तो उस वक्त ये क्लिनजन फोर्ट टैबलेट यूज़ करके भी ये प्रॉब्लम सॉल्व की जा सकती है। फिर अगर कोई टैबलेट या फिर कैप्सूल्स या फिर वजाइनल सपोजिटरीज यूज़ नहीं कर पाता उसके लिए वी जेल का ऑप्शन रहता है कैंडिड का, कि जो क्लोट्राइमाजोल के वजाइनल जेल वगैरह है, तो ये भी पेशेंट जो है अप्लाई कर सकता है दिन में दो या दिन में तीन बार। फिर सिंगल डोज की थेरापी की हम बात करें तो एंटी फंगल्स के अंदर सिंगल डोज थेरापी जो वजाइनल टैबलेट के अंदर है तो वो एक ऑप्शन है सर्टाकोनाजोल का, कि सर्टाकोनाजोल के ये वजाइनल टैबलेट्स आते हैं और सिर्फ एक ही बार इसको यूज़ करना होता है और अगर रिपीट किया जाए तो पंद्रह दिन या फिर एक महीने के बाद ही उसको वापस यूज़ करना होता है। इसी तरह से सेकंड ऑप्शन है सिंगल डोज थेरापी के अंदर फेंटीकोनाजोल का, कि उसके जो एक टैबलेट्स जो आते हैं वो जो है वो पेशेंट जो है रात में इंसर्ट करता है वजाइना के अंदर। फिर नेक्स्ट है अब एंटी पैरासाइटिक मेडिकेशंस में हम देखें तो मेट्रोनिडाजोल एक काफ़ी फेमस मेडिकेशन है कि जिसके एक टैबलेट दिन में एक बार या फिर दो बार पेशेंट यूज़ कर सकता है। सेकंड, उसके जेल भी अवेलेबल होते हैं कि कोई टैबलेट नहीं ले पाता तो उसके जेल भी यूज़ कर सकता है कि जो रात में आप जो अप्लाई कर सकते हैं। फिर नॉरफ्लॉक्स एंड टिनिडाजोल के टैबलेट्स का कॉम्बिनेशन यहाँ पे कि जो नॉरफ्लॉक्स टी जेड करके है कि एक टैबलेट दिन में एक बार या फिर दो बार यूज़ की जा सकती है। अब बात करते हैं हर्बल्स के अंदर, तो हर्बल में हिमालय वी जेल जो है वो सबसे अच्छा ऑप्शन है कि एलोपैथिक भी आपने ट्राई कर ली, फिर एंटी फंगल भी ट्राई कर ली, सभी तरह के मेडिकेशन आपने ट्राई कर रहे हैं फिर भी ठीक नहीं हो रहा है, तो आपके पास ये ऑप्शन है और ये सबसे बेस्ट ऑप्शन है। सबसे पहले तो मैं यही आपको सजेस्ट करूँगा कि जब भी VAGINAL INFECTION होता है तो पहली चॉइस आप जो है वो हिमालय वी जेल रखें, बिकॉज ये प्रॉपर हर्बल एक फॉर्मुलेशन है और उसके कोई साइड इफेक्ट्स वगैरह आपको नहीं होते। और ये जो है आप दिन में दो या फिर तीन बार वजाइनल कैविटी के अंदर और बाहर जो है वो अप्लाई कर सकते हैं।
नेक्स्ट ऑप्शन है उसके टैबलेट्स का कि हिमालय के ल्यूकॉल करके जो टैबलेट आते हैं कि जो स्पेशली ल्यूकोरिया का प्रॉब्लम होता है वजनल इन्फेक्शन के दौरान, तो इसको ठीक करने में मदद करते हैं कि आपको बार बार ल्यूकोरिया हो रहा है वजनल इन्फेक्शन के कारण, तो ये टैबलेट दिन में एक बार या फिर दो बार आप ले सकते हैं। उसी तरह से अगर टैबलेट नहीं ले पाते तो उसके सिरप का भी ऑप्शन रहता है कि पाँच एम एल जितना सीरम जो है वो पेशेंट दिन में दो या फिर तीन बार ले सकता है। फिर नेक्स्ट ऑप्शन है फेमीफोर्ट करके टैबलेट्स आती है चरक फार्मा का, तो एक टैबलेट दिन में एक बार या फिर दो बार ले सकते हैं कि जिससे ये प्रॉब्लम आपका सोल्व है। जैसे आप ल्यूकॉल टैबलेट यूज़ करते हैं उसके अल्टरनेटिव में ये मेडिकेशन आप यूज़ कर सकते हैं। फिर एस बी एल का बायो कॉम्बिनेशन थर्टीन करके एक प्रोडक्ट आती है होम्योपैथिक्स के अंदर कि जो ल्यूकोरिया और जो वजनल इन्फेक्शंस के जो सिम्टम्स हैं उसको ठीक करने में जो है वो मदद करता है। और आखिरी ऑप्शन हम यहाँ पे एक देखें तो यूनानी medicine का है कि माजुन मोचरस करके आता है और माजुन सुपारी पाक करके आता है कि जो दोनों में से कोई भी एक ले सकते हैं कि पाँच से जितने दस ग्राम जितना लेना होता है आपको मिल्क के साथ उसको मिक्स करके जो है वो पीना होता है। तो ऐसे ही बहुत सारे वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे व्हाट्सएप पे भी ज्वाइन हो सकते हैं, एज वेल एज ये वीडियोस को व्हाट्सएप पे भी आप शेयर कर सकते हैं अलग अलग ग्रुप्स के अंदर। और medicine कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। तो बहुत सारे ऐसे वीडियोज़ आप एक्सेस कर पाओगे medicine कोर्स के अंदर। तो ज्वाइन कर सकते हैं हमें व्हाट्सएप पे या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। So good luck and all the best.